इस साल कोरोना संक्रमण के चलते 31 दिसंबर तक प्रदेश में सभी स्कूलें बंद हैं। ऐसे में बच्चों को पढ़ाने और परीक्षाओं में पास करने के साथ ही उनके भविष्य का सवाल सामने खड़ा हो गया है। वहीं शिक्षा विभाग की ओर से इसके लिए तैयारियाँ की जा रही है। सबसे पहले पाठ्यक्रम को कम करने के साथ साथ परीक्षा में पासिंग मार्क्स 26 प्रतिशत करने का फैसला लिया जा रहा है। मंगलवार को शिक्षा मंत्री govind singh डोटासरा ने पाठ्य पुस्तक मंडल में बैठक ली। govind singh डोटासरा ने कहा कि पहले सीबीएसई की तर्ज पर 70 प्रतिशत किया गया था, लेकिन वर्किंग डे कम होने के चलते अब एक बार फिर पाठ्यक्रम को कम करने की तैयारी की जा रही है। बच्चों को संक्रमण से बचाते हुए उनका एक साल बचाने की पूरी कोशिश की जा रही है।
दिन प्रतिदिन संक्रमण बढ़ रहा है तो ऐसी परिस्थितियों में सरकार के सामने बहुत बड़ा अहम सवाल ये है कि कैसे संक्रमण उनसे प्रदेश के लोगों को बचाएँ और उसके बाद में हम बच्चों के भविष्य के बारे में भी सोचें कि अगर स्कूलें नहीं खुल रही हैं तो उसके बावजूद भी हम उन बच्चों को कैसे शिक्षित करके, कैसे घर में रह करके, पढ़ा करके उनका एक साल बर्बाद नहीं हो, अगले साल में उनको एडमिशन दें। अब केवल घर बैठे बैठे को आप प्रमोट तो कर नहीं सकते, तो इसके लिए कई तरीके से अधिकारियों को निर्देश दिए गए हैं कि आप पाठ्यक्रम के बारे में सोचिए। पाठ्यक्रम भी हमने 60 परसेंट और 70 परसेंट सी बी एस ई का किया, लेकिन फिर भी वर्किंग डेज कम हो गए। तो ऐसे में हमको सेलेक्ट करना पड़ेगा कि किस मॉडल के ऊपर हमको चल करके बच्चों का साल बचाना है। तो इसलिए हमने अधिकारियों को कहा कि आप एक्सरसाइज कीजिए कि इसमें से कौन से प्रमुख टॉपिक हैं जो बच्चों को पढ़ने के लिए दिए जाएं, कैसे दूरदर्शन से, रेडियो से, स्माइल प्रोजेक्ट से, ई कक्षा जो प्रोजेक्ट हमने चाल लागू किया उसके माध्यम से पढ़ाया जाए, कैसे इनके परसेंटेज पासिंग मार्क्स में भी थोड़ी बहुत रियायत दी जाए। तो ये एक्सरसाइज चल रही है, कोई फाइनल नहीं किया गया है, लेकिन ये एक्सरसाइज का मतलब एक ही है कि बच्चों को संक्रमण से बचाते हुए उनका एक साल भी हमको बचाना है और इस दिशा में हम लोग काम कर रहे हैं।